असलेम वालेकम दूस्ता सामकिसे टीबी चैनल पर अब सभी का मेरे दिल से बहुत बहुत स्वागत है दूस्तो उम्मिद करता है आप लोग खेरियाचो होंगे ठीक होंगे दूस्तो अगर आप लोग कर रेबिट के वर में सही जनकरी चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजे साथ में बैल आगन कोई कोन कीजेगा दूस्तो काफ़ी सारों लोग बहुत दी उम्मिद करके मुझे करता है संदे कुछिन करता है लेकिन सभी का एंसर देना पॉसिबल नहीं होता है क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है और लोग पसंद नहीं करते हैं तो ड़ के सबसे पहले सबसे पहला कीजिए लेकिन वीडियोंकि यदो सबसे पहले पर अपनी राग्द प्र equations को नीटरर इस पर कीजिए अगर आपको यह possible नहीं होता है क्योंकि हर जगा bed director नहीं होते है और यह थोड़ा costly होता है आप male female को live time के लिए अलग करके रखी है मेरा बोलने के मतलब यह है कि आप rabbit को breeding stop कीजिए तो बच्चे नहीं होगा next जो tips है वो है आप single rabbit पाल सकते हैं अगर आपको rabbit से बच्चे नहीं चाहिए तो देखिए यह बात बहुत सरे लोग बिश्रोस नहीं करते हैं ट्रास्ट नहीं करते हैं कि rabbit भी अपने बच्चे को खाते हैं लेकिन दिस्तो कभी का बार एक female rabbit बच्चे जनम देने के बाद तूरांत ही अपने बच्चे को खा जाती है इसके भी बहुत सरे reason है जैसे कि आ असपास कोई predator घूमता है या रहता है तो भी एक rabbit बहुत ही डर जाता है और उस वक बच्चे जनम देने के बाद ही तूरांत खा जाता है क्योंकि वो यह चाहते है कि उसके बच्चे को शिकर रिजन और शिकर ना करें और भी धेर सरा reason है और मैं यह आपर details में नहीं बता सक अगले जब बच्चे होगा उससे पहले ही rabbit की room से predator को हाटना होगा crowding area से दूर रखना होगा एक शुरक्षे जगा पर rabbit को रखना होगा तब अपका rabbit बच्चे को नहीं खाएगा अगर फिर भी खाता है तो मैं आपको यह सच्ट करोगी जब female rabbit बच्चे देती है उसके problem काभी तरह लोग face कर रहा है काभी कबर क्या होता है कुछ मादा खरगोश या नर खरगोश ब्रेडिंग नहीं करना चाहते है मेरे पास solution एक है और घरलोन उसका है जो rabbit ब्रेडिंग नहीं करना चाहते है उस rabbit को अप लेसुन की एक या दो गुली फीट के साथ मिला कर खिला आई है उसके बाद आपको जो result मिलेगा वह देखके आप खुश हो दाएंगे नेक्स्ट कुशिन फातेहगरी गोशामी खरगोश को छोटे बच्चों को भैसों का दूद पिलाने से क्या होता है एक्शली जो रेबिट से रेबिट के सुलिए बच्चे है उन बच्चे भैस प्रोटीन रहता है जो रेबिट के बच्चे के लिए काफी हैल्दी है यह पर मैं आपको सब्सक्राओ कि आप रेबिट के बच्चे को बकरी का दूद पिलाइए बिल्ली का दूद पिलाइए दूस्तों जो बकरी का दूद है वो एक्शली रेबिट के बच्चे बहुत ही इरिटेट फिल करता है, so I request all of you guys, छोटे क्रेज में पेट सेनिमेल को मत रखिए, next question, दोस्तों next question क्या है, पंकास लखरू, भाई मेरी रेबिट जब बच्चे देती है, तो मुझे बच्चे को उससे दूर रखना चाहिए क्या, क्योंकि वो बच्चे को मार डालती है, सिर्फ दूर पिलाने के लिए ही मम्मी के साथ थोड़ा रख देने से कुछ होगा क्या, बच्चे को please reply in Sunday comment box, तो देखिए, अगर कोई फिमेल रेबिट अपने बच्चे को जर्म दने के बाद मार डालती है, खाज आती है, तो उन मादा खर्गुर्ष से आप बच्चे को totally separate करके र Sir, रेबिट को beetroot खिला सकते हैं? Yes, of course, आप रेबिट को beetroot खिला सकते हैं, जो सुकंदर है, उसको beetroot कहा जाता है, तो आप रेबिट को खिला सकते हैं, तो आप रेबिट को खिला सकते हैं, तो आप रेबिट को खिला सकते हैं, तो आप रेबिट को नहीं खिला सकते हैं, ने तो दिखिए ये कैसा अभिहाव है आई जोन नो रेबिट को तीन दिन से बंद करकर रखा है और कुछ भी खाने के लिए नहीं दिया है आप रेबिट को टॉशर कर रहे हैं शायदो जिन्दा नहीं रहा कि की दिखिए डिखिए रेबिट को आप 12 गंटे तक बिना कुछ दिए हुए राख सकते हैं 12 गंटे के बाद अगर आपने रेबिट को कुछ भी खाने के लिए नहीं देते हैं तो रेबिट के पेट में गेस बन जाता है जो बहुत ही painful होता है ये गेस आपका रेबिट का जा असलाम वालेकुम वालेकुम असलाम भाई मेरा रबिट काल से आज मोर्णिंग तक चार बच्चे दिये है और उसको देखने में ऐसा लग रहा है कि अभी और बच्चे देगा क्या ऐसा होता है बिल्कुल कुछ रबिट ऐसा हरकत करता है जब उसकी बोड़ी में कोई infection होता है एक साथ सभी बच्चे को जनम नहीं दे पाती है रुक रुक के बच्चे को जनम देती है आप कह रहे कि चार बच्चे हुआ है तो और भी बच्चे हो सकता है क्योंकि रबिट एक से सोदा तक बच्चे जनम दे सकता है तो आप वाइट किजे शायद और भी मिल सकता है next question सम इस पॉल्म टिस अगर रबिट पाल नोस्ती है तो इसका मतलब है आपका रबिट प्राइगनें और नहीं तो फाल्स प्रेगनेंट है एक दूसरे को चाटते हैं क्योंकि रबिट एक क्लीन अनिमल है और इसलिए एक दूसरे को साफ करते हैं ग्रोमिंग करते हैं सब्सक्राइब करते हैं तो मिलते हैं दूसरे को इन्फर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए आप लोग आपके रैबिट के साथ खुश रहे मसद रहे इस से जुड़े रहे खुदा हफीज झाल